हेलो फ्रेंड्स, MP3 stitching चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम velvet blouse ki stitching karna सीखेंगे। अगर आपने इसका कटिंग का वीडियो नहीं देखा है तो मैंने अपने चैनल पे इसकी कटिंग का वीडियो डाल रखा है और बहुत ही स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सिखाया है ये इसकी कटिंग करना। तो अगर आप इसकी कटिंग की वीडियो देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल पे जाके ज़रूर देख लेना। तो चलिए हम इसकी सिलाई शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आगे वाले पार्ट को कंप्लीट करेंगे। अभी आस्तीन को और पीछे वाले पार्ट को हम साइड में रख देंगे और आगे वाले पार्ट पे हम सिलाई लगाएंगे गले में। तो इस वाले पार्ट को हमको मेन वाले पार्ट को सीधा रख लेना है खोल के और अस्तर को इस तरीके से रख लेना है और गले में दो पॉइंट जितनी आपको सिलाई लगा लेनी है। आपको गले में सिर्फ दो पॉइंट जितनी सिलाई ही लगानी है। आप देख सकते हो कि मैं किस तरीके से इसमें सिलाई लगा रही हूँ, तो आपको इसी तरीके से जो है सिलाई लगानी है। तो अब हम नेक में छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और हम इस तरीके से अस्तर वाले पार्ट को पलट देंगे और ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो आपको इसी तरीके से सिलाई लगानी है और हम इस तरीके से फिर पार्ट को पलट लेंगे और नीचे वाली साइड से हम सिलाई लगा देंगे। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने गले में सिलाई लगा ली है। अब हम चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे। इसको पार्ट को एक जैसा मिला के रख लेना है आपको और गले साइड में हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने सिलाई लगा दी है। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है उसको हम कटिंग करके निकाल देंगे। और अब हम प्लीट्स बना लेंगे इसमें। तो प्लीट्स का निशान हमारा पहले से ही लगा हुआ है, निशान पहले से ही है। हमको हाफ हाफ इंच जितना दोनों साइडों से लेना है और ऊपर की साइड में हमको कम करते जाना है और डबल सिलाई लगा लेनी है।
तो हम इसी तरीके से दूसरी वाली साइड में भी लगा लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने प्लीट्स लगा ली है। तो हम इसी तरीके से दूसरे वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लेंगे। आइडिया हमारा सेम रहेगा, जैसे हमने आगे वाले पार्ट को तैयार किया है, हमको इसी तरीके से करना है। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने तैयार कर लिया है। अब पीछे वाले पार्ट की प्लीट्स का निशान लगाएंगे। तो पहले बेस सेंटर में मैंने एक कट लगा दिया है और फिर आमने सामने इन पार्ट को रख लेना है आपको। तो पीछे वाली पार्ट का आपको निशान मिल जाएगा। और अब लंबाई का निशान लगाएंगे हम पाँच इंच पे दोनों साइड में। पाँच इंच की दूरी लेनी है आपको और प्लीट्स बना लेंगे हम। जो हमने आगे वाली साइड में बनाई थी, हमको इसी तरीके से पीछे वाले में भी बनानी है। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने दूसरी साइड में भी प्लीट्स बना ली है। और अब हम आस्तीन को कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी आस्तीन है, तो हमको इस तरीके से मेन वाली आस्तीन को खोल के रख लेना है, आमने सामने रख लेना है दोनों को, और उसके ऊपर हमको अस्तर रख लेना है। और हाफ इंच जितनी आपको सिलाई लगा लेनी है, आधा इंच जितनी, और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। और अस्तर वाले पार्ट के ऊपर से हमको एक सिलाई और लगानी है। अब हम इसको पलट के फिर एक सिलाई और लगा देंगे नीचे की तरफ से। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे इसके। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बहुत ही इजी तरीके से इसकी सिलाई करना सिखा रही हूँ फ्रेंड्स। तो आपको अगर ये वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और लाइक कर देना। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कटिंग करके निकाल देंगे।
तो हमारी ये वाली आस्तीन रेडी है। अब हम इसी तरीके से दूसरी वाली को भी कंप्लीट कर लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने दूसरी वाली आस्तीन को भी जॉइंट कर लिया है। तो अभी इनको साइड में रख देंगे और इन पार्ट को हम शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो दोनों पार्ट को हमको बराबर से लेते हुए शोल्डर को जॉइंट करना है और दोनों पार्ट को हमको उल्टी वाली साइड से रखना है। तो देखो मैंने शोल्डर जॉइंट कर लिया है। अब हम इसकी में आस्तीन जॉइंट करेंगे। तो हम पहले आगे वाली साइड में ए का निशान बना देंगे तो ताकि हमको पता रहेगा कि ये हमारी सीधी वाली साइड है। और आस्तीन में भी हमको ए का निशान लगा लेना है तो हमको पता रहेगा कि ये हमारी आगे वाली साइड है। तो हम पीछे वाली साइड से आस्तीन को जॉइंट करेंगे। तो हम इसी तरीके से दूसरी वाली आस्तीन को भी जॉइंट कर लेंगे। तो देखो मेरी दूसरी वाली आस्तीन भी जॉइंट हो गई है। अब इसमें हम ये साइड हुक वाला रहेगा तो इसमें अभी हम इस तरीके से सिलाई लगाएंगे और फिटिंग की सिलाई भी इसी में लगा देंगे, फिर बाद में नहीं लगानी होती है आपको। जिस साइड में आप हुक लगाओ उसी साइड में आपको फिटिंग की सिलाई भी हाथों हाथ लगा देनी है। और इस दूसरी वाली साइड में हमको फिटिंग की सिलाई अभी नहीं लगानी है, बाद में लगानी है। जब हम नीचे की साइड में पट्टी जॉइंट कर दे उसके बाद में लगानी है। तो अभी इसमें हमको दो पॉइंट जितनी ही सिलाई लगाना है। और इसमें साइड में हम हुक बनाएंगे तो इस तरीके से पट्टी को मोड़ेंगे हम। आप देखना अच्छे से कि मैं किस तरीके से इसको पलट रही हूँ। तो देखो मैंने इस तरीके से पलटा है। अब हम इसमें हाई की पट्टी बनाएंगे। तो हाई की पट्टी को हमको बाहर की साइड में निकालना है और इस तरीके से आपको बनाना है हुकाई की पट्टी। तो देखो ये हमारी इस तरीके से आ जाएगी। अब हम नीचे वाली साइड में पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी की चौड़ाई ली है मैंने डेढ़ इंच और ऊपर से हम सिलाई लगा देंगे। जो हमारी पट्टी है उसी के ऊपर से हमको सिलाई लगानी है और पट्टी को हम पलट देंगे।
तो देखो फ्रेंड्स, हमारी पट्टी लग चुकी है। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देंगे साइड में। और जिस साइड में हमारी हुकाई की पट्टी है तो उसमें हमने पहले ही फिटिंग की सिलाई लगा दी थी। तो देखो फ्रेंड्स, ये हमारा ब्लाउज रेडी है। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। धन्यवाद।